इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सिलाई मशीन को फ़ॉइल के साथ मैनेज करना, फिर घर में डीआईवाई बुक्स और अपनी रेगुलर प्लेट्स की और मशीन के सब जो छोटे छोटे से मसले हैं उनको हल करने के लिए एक बहुत सा अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनाया जिसमें हम प्लेट्स को अरेंज करके रख सकते हैं। तो मैं हूँ life with Uzma Rasheed. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबका? जी सबसे पहले आइडिया नंबर मैं और ट्रिक नंबर वन शेयर करूँगी। उसमें ना ये जो कैप होते हैं हमारी बोटल्स वगैरह के ना, ये बहुत ही चीज़ों में यूज़ होते हैं। वक्त के साथ साथ मैं आपके साथ इसके बहुत से hacks और ट्रिक्स लेकर आऊँगी। अभी फ़िलहाल तो हमारा जैसे फ़ोन वगैरह हम चार्जिंग पे लगाते हैं तो कभी वायर नीचे गिरी होती है, कभी चार्जर कहाँ होता है, तो उसको हैंग करने के लिए ना मैं एक छोटा सा ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ। उस पर भी मेरे पास कैप है, उसके ऊपर ना दोनों तरफ से ना मैंने ये कटर की मदद से ना इसको बहुत ही केयरफुली ना इसको दोनों तरफ से मैं ना हाफ इंच से भी कम मैं इसको कट कर लूँगी। और बैक साइड पे ना मैं जो जो डबल टेप होती है ना इसको लगा कर ना जहाँ हम चार्जिंग के लिए स्विच वगैरह लगाते हैं ना उसके साथ इसको हैंग कर दूँगी, ताकि हमारे चार्जर जो है ना बिल्कुल सामने और एक लगे भी अच्छे लगें और हमें ईज़िली मिल भी जाएँ। तो इसलिए हम ज़िंदगी को आसान से आसान बनाने के लिए बहुत अच्छे से अच्छे से ट्रिक्स मेरे पास हैं आज की वीडियो में। तो इस इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे साथ साथ रहें और वीडियो को छोड़ के बिल्कुल ना जाएं। तो बस ये देखें स्विच बोर्ड के पास ही मैंने इसको ना लगा करना तो अपना जो चार्जर है ना इसको मैं इसके अंदर हैंग कर दूँगी। इससे ये होगा ना जब भी हमें चाहिए होगा ना ईज़िली हम चार्जर जो है ना इसके अंदर से निकाल के ना तो हम अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। इसलिए आप लोग अभी आपने अगर मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और मुझे ज़रूर बताएं ये मेरी ट्रिक जो है ना वन ये कैसी है। तो साथ ही जब हम ट्रिक नंबर टू की तरफ आए ना, सिलाई मशीन के साथ इतने ही प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। जैसे हम जीन्स का कपड़ा यूज़ करें या हम बारीक कपड़ा लोन का ले लें, शिफून का ले लें, जब कुछ पार्ट्स में कपड़ा मोटा आ जाता है तो इस तरह होता है कि जब हम सिलाई कर रहे होते हैं ना, सिलाई करते करते ना अचानक ही जो है ना सिलाई वो जैसे ना <clears throat> gap आ जाता है और टाप कर जाती है, जिससे ना देखने में भी वो बहुत ही बुरी सी लगती है और इसमें मजबूती भी नहीं होती है। तो ये बहुत ही ईजी मसला है। इस तरह के छोटे छोटे मसलों के लिए हम सिलाई मशीन को लेकर ना तो ठीक कराने के लिए लेके जाते हैं, तो उससे ये होता है ना कि जो आदमी सही करने वाला ना वो इतने इतने पैसे ले लेता है। और इसका इतना ही आसान और एक छोटा सा मसला है जिसको हम ना मैं आपकी आज की वीडियो में हल करने के लिए आई हूँ। तो सिंपली हमने ना इस कपड़े को निकाल लेना है और जो इसकी नीडल है ना इसको हमने बस चेंज करना है। नीडल चेंज करते साथ ही आपकी मशीन का जो या धागा तोड़ने का मसला है या मोटे बारीक कपड़े का मसला है, ये सारे मसले एक साथ ही हल हो जाएंगे। है ना ये बहुत आसान सी ट्रिक और आसान सी तरीके, ताकि जो वाईटी फैमिली की जो सिस्टर्स हैं वाईटी यूज़ करती हैं, उनको इस चीज़ की अवेयरनेस हो कि ये इतने इतने छोटे काम जो हम इजीली कर सकते हैं। नीडल को फिक्स करने के लिए आपने बस उसको एक बैलेंस में रख के देखना है कि उसमें आपकी फिंगर चली जाए। इस तरह नीडल का बिल्कुल बैलेंस है। इस तरह आप मोटा कपड़ा रखें, जीन्स रखें, हर कपड़े के लिए ना ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इसका जो धागा है ना और इसका जो सिलाई होती है बहुत ही अच्छी रहेगी। ये देखिए मैंने इसकी सिलाई लगा के आपको मोटे कपड़े पे दिखाई है, बिल्कुल एक जैसी और स्मूथ आई है। तो आप सब मुझे बहनें जल्दी से बताना कि मेरी ये ट्रिक कैसी है और अपनी फीडबैक में ना अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। एक छोटा सा कमेंट्स करने से हमें बहुत हौसला मिलता है। ये देखें जीन्स की पैंट जब से लंबी आ जाए तो उसको फोल्ड करके लगाएंगे, उससे भी सिलाई बहुत अच्छी आएगी। और जो जिस किस्म का मर्ज़ी कपड़ा हो ये बहुत अच्छा ही आपके ना इसको सिलाई कर सकते हैं। तो आप ज़रूर बताएं ये ट्रिक मेरी कैसी है। साथ ही ट्रिक नंबर थ्री की तरफ आए ना तो ये भी एक मशीन का ही मसला है कि समटाइम्स होता है जैसे हम बरीक कपड़े सीते हैं ना, मैंने अपनी अम्मी का सूट लीलन का सिया ना तो बार बार ना धागा जो ना इकट्ठा कर रही थी और जो कपड़े का फैब्रिक का धागा था ना वो भी इकट्ठा हो रहा था। तो मैंने देखा था नीडल ना एक तरफ से ना थोड़ी सी ना टेढ़ी हुई हुई थी। तो इसको शार्प करने के लिए ना इसको उतारने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल आपने फॉइल पेपर लेना है और इसको डबल से ट्रिपल करके ना आपने इसके ऊपर ना जस्ट धागे के बगैर ही सिलाइयाँ लगा देनी है। इससे ये होगा कि ये जो टेढ़ापन है और ये वो जो नीडल आगे से ख़राब हुई है, इस फॉइल पेपर से ये सारे ही मसले हल हो जाएंगे। है ना ये भी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए छोटी छोटी सी और बहुत ही यूज़फुल ट्रिक। और मुझे ज़रूर बताइएगा मैं ट्रिक नंबर थ्री कैसी थी। साथ ही जब हम ट्रिक नंबर फोर की तरफ आए ना, काफ़ी आइडियाज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, डी आई वाई भी बहुत शेयर करती हूँ। तो मेरे पास ना एक शूज़ का डिब्बा था न्यू, तो इसको मैंने बस एक लिया और इसके ऊपर ना मैंने तकरीबन हाफ हाफ इंच पे ना इस तरह मैं ना निशान लगा लूँगी।
मार्किंग करने से ये होगा कि एक, एक तो हमें जो हमारा आपस में इसका डिस्टेंस है ना इसका पता चल जाएगा और ना इजीली ये हम इसको ना कट ऑफ कर सकते हैं। बस कटर की मदद से मैंने थोड़े से निशान लगाने के बाद ना मैं सीज़र से ना इनके एक बैलेंस में कटिंग कर ली। उससे ये होगा ना जब एक साइड की कटिंग करेंगे ना तो कोई भी मरीन चीज़ आप ले लो, स्केल ले लो, या मेरे पास ना ये हैंगर पड़ा हुआ था उसकी मदद से ना दूसरे पार्ट पर भी आपने सेम निशान लगाने के बाद ना इसकी आपने सामने से कटिंग कर लेनी है। और अब ये जो मल्टीपल यूजेस में आ सकते हैं, जैसे अब हम इसमें बुक्स रख सकते हैं, हमको प्लेट्स वगैरह रख सकते हैं, तो ये सब चीज़ों के लिए ना बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है। इसको जहाँ भी रखेंगे ना ये पड़ा हुआ भी अच्छा लगता है। ज़ाहिर है इस पर हमने मैंने चार्ट पेपर से कवर नहीं किया, ये वैसे ही अच्छा लग रहा था। ये देखें इस तरह मैं प्लेटों को अरेंज कर लूँगी, जो पीछे वाली साइड पे बड़ी प्लेट और आगे वाली ना छोटी प्लेट अरेंज करके ना तो साथ ही फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इससे हम बुक्स भी इसके अंदर हम फिक्स कर सकते हैं। इस तरह आपकी टेबल पे भी मैस नहीं रहेगा और आपके किचन एरिया में भी मैस नहीं रहेगा। तो ये बहुत अच्छा सा और बहुत ही प्यारा डीआईवाई है। तो आप लोग भी मेरी बहनों सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और छोटे छोटे ये डीआईवाई ट्राई करके ना जो मुझे मैसेज करेगा ना तो मैं उनका नाम भी लूँगी और उनको प्रमोट भी करूँगी। तो बस इस तरह मैंने ना इस तरह कॉपी बुक्स भी लगा के देखा तो इस तरह काफ़ी अच्छी सेटिंग हो गई। तो आप लोग मुझे सब बताइएगा मेरी सब टिप tips और ट्रिक्स कैसी थी और सब मुझे दुआओं में याद रखें और सब अपना बहुत सा ख्याल रखा करें, खुश रहा करें और खुशियाँ बांटा करें। अल्लाह हाफिज़।